गोतम बूद्ध कम्पूटर ट्रेनिंग इंसिट्यूट में आपका स्वागत है और मैं आपको आज बताऊंगा एच लूक अप तो जैसे हमने कोई सीट बना रखे यहाँ पर देखिए आप भी कोई सीट बना सकते हो बनाने के बाद जो है मराने के बाद हम यहाँ पर कहीं पर भी लिखेंगे इक वैल एच लोक अप ब्रैकेट चालो और इंवेटेड कोमा और इंवेटेड कोमा देने के बाद लिखेंगे मुझे एमोंट देखना है तो उसके लिए लिखेंगे एमोंट amount invert to comma close और comma लगा के full seat को हमने select कर लिया पूरे seat को हमने select कर लिया select करने के बाद comma और किसका दिखना है आपको amount मान चलिए हमें दिखना है monitor का monitor कितनी नमर पा रहा है one जहां से उपर से top से select के होनों वहीं से count भी करना है हमें one two three four five five में CPU आलेंगे और को कॉमा लगा के zero लगा के bracket close enter देखिया आ रहा है monitor का 28 ही है अब देखिया थोड़ा से सिंपल बना देते हैं equal कि हमें बार बार इतना बड़ा फॉर्मूला लिखना ना पड़े उसके लिए H L O K U P और ब्रैकेट चालू करने के बाद एक ब्लैंक cell को select कर लिजए box और इसके बाद कॉमा और पूरा जितना आपका ये है seat उसको select कर लेंगे और कॉमा लगा के दूसरे blank को हमने select कर लेंगे सेलेक्ट करने के बाद कोमा लगा के जीरो और ब्रैकेट क्लोज करने के बाद एंटर इसमें दिखिए रहा है एने बिल्कु सही हमारा फॉर्मूला उपर में जिसमें ब्लैंक वाले फ़र्स्ट वाले था है इसमें लिखेंगे यूनिट रेट लिखने के बाद आप नीचे वाले में आएंगे और नीचे वाले में किसका देखना है यूनिट रेट यूनिट मतलब cpu का मैंने देखना है कि कितना आ रहा है तो one two cpu का देखना है तो one two three four five five नमर जैसे हम डालेंगे एंटर मालेंगे तो आगया 7000 रुप में जैसे दो यहां पर जैसे कि दो नमर डालोगे आप दो नमर डालोगे एंटर तो आगे आपका cpu का 200 रुपे में माउस आप बेचते हो अब देखिए यहां पर हम क्या करेंगे बार बार लिखना ने पर है उसके लिए क्या करेंगे हम यहां पर खाली जगह को सेलेक्ट क करके और यहां पर आ जाएंगे हम डाटा डाटा में डाटा वैलिडेशन और यहां पर एनी निम्बर आ रहा है इसे क्या करेंगे लिस्ट पर किलिक करेंगे लिस्ट करने के बाद यहां पर किलिक करेंगे और करने किलिक करने के बाद इसको पूरा को हम सलेक्ट कर लेंगे quantity unit देखना है piece आ रहा है quantity देखना है पंच मारे पास है rate क्या है रहा है हम में जांग और यहां से क्लिक करेंगे और कॉलम यहाँ पर मानसले एक से दस तक मुझे चाहिए दस आगया अब इसके बाद क्या करेंगे seat no 1 के आएंगे और यहाँ पर क्लिक करके data data के बाद data validation और इसके करने के बाद यहां पर एन नमर है उसको सलेक्ट करेंगे लिस्ट में और यहां करने के बाद इस फे किलिक कर देंगे किलिक करने के बाद यहां पाएंगे सीट नमर टू पर और इसको सलेक्ट कर लेंगे और यहां से फिर क्लिक करके ओके अब देखिए हमारा दो चीज़ एक तो एमाउंट यहां से और नंबर भी आटोमेटिक आ गया तो हमारा वीडियो आपको कैसे लगा थैंक्यू दिस वाज़ों मेरा वीडियो कैसा लगा अब जरूर बताए को